और चलिए अब रुक करेंगे अगली बड़ी खबर का। haryana में 15 अक्टूबर को नई सरकार का शपथ ग्रहण संभव हो सकता है। नायब सैनी ही मुख्यमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। पंचकुला में समारोह संभव है। वहीं पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह भी शिरकत कर सकते हैं। तो नायब सैनी ही मुख्यमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। संभवतः ये कार्यक्रम 15 अक्टूबर को पंचकुला में हो सकता है। बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी haryana में सरकार शपथ ग्रहण समारोह में शिरकत कर सकते हैं। तो संभवतः 15 अक्टूबर का वो समय बताया जा रहा है जब haryana में शपथ ग्रहण समारोह हो सकता है और पंचकुला में ये समारोह होना संभव है और मुख्यमंत्री पद की शपथ कार्यवाहक CM नायब सैनी ही ले सकते हैं। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए दिल्ली से हमारे सहयोगी विनय हमारे साथ जुड़ गए हैं। विनय, दो दिवसीय दौरा कार्यवाहक CM का दिल्ली में रहा, अब क्या कुछ अपडेट है और क्या कुछ उस दौरे के दौरान खास बातें हैं जो सामने निकल कर आई है?
देखिए, बिल्कुल दो दिवसीय दौरा haryana कार्यवाहक मुख्यमंत्री नायब सैनी का दिल्ली में, और चूंकि जिस तरह से इतिहास रचा, जीत की हैट्रिक रची, उसका धन्यवाद करने नायब सैनी दिल्ली पहुंचे थे।
हम्म।
प्रधानमंत्री से लेके राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, तमाम केंद्रीय मंत्री जिन्होंने चुनाव प्रचार किया, प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान, केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल, राजनाथ सिंह, विप्लव देव जो कि सह प्रभारी, इन तमाम नेताओं से मुलाकात की। आ, लेकिन इन मुलाकातों का जो मकसद है सिर्फ धन्यवाद करना नहीं, बल्कि शपथ ग्रहण समारोह की तारीख का भी निकालना था। और मोहनलाल बडोली जो कि haryana बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष हैं, आ, उनका ये कहा कहना है कि प्रधानमंत्री को निमंत्रण दिया गया है और जब प्रधानमंत्री का समय मिलेगा उस दिन शपथ ग्रहण समारोह होगा।
हम्म।
तो ऐसे में खबरें सामने आ रही हैं कि 15 अक्टूबर आ, को ये शपथ ग्रहण समारोह पंचकुला में हो सकता है।
हम्म।
हालांकि औपचारिक ऐलान नहीं किया गया है। हो सक चौदह या पंद्रह अक्टूबर दो तारीखों की आ, सूचना आ रही है।
हम्म।
इसमें मुख्य तौर पे पंद्रह अक्टूबर को ये शपथ ग्रहण समारोह हो सकता है। आ, तो इसके लिए प्रधानमंत्री को निमंत्रण दिया गया है नायब सैनी की तरफ से। साथ ही साथ चूंकि गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात दिल्ली में नायब सैनी ने की थी, तो उनको भी निमंत्रण दिया गया है। तो इसलिए साफ है कि जब शपथ ग्रहण समारोह होगा तो उसमें खुद प्रधानमंत्री रहेंगे, गृह मंत्री रहेंगे और दूसरे राज्यों के भी मुख्यमंत्री रहेंगे जहां जहां बीजेपी की सरकार है, जिसमें योगी आदित्यनाथ के पहुंचने की संभावना है और बाकी राज्यों के जहां पे बीजेपी के मुख्यमंत्री हैं वो भी इस कार्यक्रम में आपको दिखाई दे सकते हैं।
हम्म। जी।
कैबिनेट के आ, जो कि मोदी कैबिनेट के बड़े चेहरे, बड़े मंत्री भी इस शपथ ग्रहण समारोह में दिखाई दे सकते हैं।
हम्म।
पंचकुला में यह कार्यक्रम होना है, औपचारिक तारीख का ऐलान होना बाकी है। उसके बाद आपको इसकी तैयारियों की तस्वीरें नज़र आने लगेंगी और ये भी साफ हो जाएगा कि इस कार्यक्रम में कौन-कौन अतिथि रहेंगे। प्रधानमंत्री, गृह मंत्री का तो साफ है, अन्य राज्यों के बीजेपी शासित मुख्यमंत्री भी इसमें रहेंगे, केंद्रीय मंत्री भी रहेंगे और कौन वीआईपी, वीवीआईपी लोग इस कार्यक्रम में रहेंगे वो भी देखना होगा और किस तरह का ये कार्यक्रम रहने वाला है, क्योंकि बीजेपी ने इतिहास रचा है haryana में तीसरी बार लगातार सरकार बनाकर, कोई भी पार्टी लगातार तीसरी बार सरकार नहीं बना पाई है, हैट्रिक रची है बीजेपी ने, तो भव्य कार्यक्रम बीजेपी इसी के तहत करने की तैयारी में है।
हाँ। जी।
जी
जी, बहुत बड़ा कार्यक्रम तो करने की तैयारी में है विनय, लेकिन इस शपथ समारोह में मुख्यमंत्री के साथ साथ और कौन-कौन से ऐसे विधायक हैं जो शपथ ले सकते हैं? कोई ऐसी लिस्ट आपके सामने आई हो या आपको सूत्रों के हवाले से कोई खबर मिली हो?
देखिए, एक दो दिवसीय दौरे पे एक ये भी बड़ा बैठकों के बीच जो कि कार्यवाहक मुख्यमंत्री नायब सैनी ने दिल्ली में की, ये भी एक बड़ा मुद्दा रहा कि haryana कैबिनेट के चेहरे कौन-कौन से विधायक होंगे, यानी किस-किस को मंत्री के तौर पर शपथ दिलाई जाएगी।
हम्म।
ये माना जा रहा है कि चूंकि अधिकतर जो मंत्री अभी जो नायब सैनी के मुख्यमंत्री रहते हुए जो थे वो उसमें से अधिकतर चेहरे तकरीबन आठ चेहरे हार चुके हैं, तो ऐसे में नए चेहरों को मौका दिया जाएगा। सिर्फ दो ही मंत्री जीत के आए हैं, मूलचंद शर्मा और महिपाल ढांडा।
हम्म।
तो क्या इन दोनों को फिर से नायब सैनी जब मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेंगे तो क्या इन दोनों को फिर से कैबिनेट में शामिल किया जाएगा या फिर अन्य चेहरों को मौका दिया जाएगा? हालांकि किसी तरह की इसको लेकर भी अभी कयास ही हैं कि ये माना जा रहा है कि जातीय समीकरण भारतीय जनता पार्टी यहाँ पे बैठाने की कोशिश करेगी। सभी जाति के लोगों को खुश रखना यहाँ पे बीजेपी के लिए एक चुनौती है इस कैबिनेट के चेहरों को तय करने के लिए, इसलिए जाति जातीय समीकरण बीजेपी यहाँ फिट करती हुई दिखाई देगी। लगातार ये उप मुख्यमंत्री का एक कयास चल रहे हैं कि इस बार haryana में आ, सरकार में उप मुख्यमंत्री का पद भी हो सकता है, लेकिन कौन इस पद पे बैठेगा इसको लेकर भी तस्वीरें साफ नहीं है।
जी। जी विनय, यानी कि बीजेपी जातीय समीकरण को कहीं ना कहीं साधने की कोशिश करती हुई नजर आएगी।
अनिल विज का नाम बड़ी।
तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।